दोस्तों आज हम आपके लिए लेके आए हैं एक 1000 स्क्वेर फिट में कि इंडियूजल हाउस हिंजे और वाकर से मातर 20 मिनट की दूरी पर आ जाता है दोस्तों हम लोग नोटिस कर रहे हैं कि आप हमारे चैनल पर सभी परोपरटी की वीडियो पुरी तरह देख रहे हैं लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं आज हम आपके लिए लेके आए हैं एक 1000 स्क्वेर फिट में एक इंडिविजिल हाउस जो की हिंजे और वाकर से मातर 20 मिनट की दूरी पर आ है यह कुछ इस तरीके से घर है थाउजन स्क्वेर फिट में एंड ट्वेंड यह बना हुआ है आप आजू बजू में भी देखेंगे तो तीन चार यहां पर अलड़ी घर है और यह हिंजे वड़ी और वाकर से मातर 20 मिनट की दूरी पर आ जाता है और यह है कासरसाई के पहल और चांद खिड के पहले काफी अच्छा ऐसा घर बना हुआ है आप देख पा रहे हैं बहुत ही बड़ी ऐसा घर बना हुआ है दोस्तों कि यह इसका एक्स्टीर है बाहर से कुछ इसका ऐसा नजारा है और यहां से भी देखेंगे तो आप सीधा देख पा रहे हैं एंड ट घर दिख रहा है और यह रोड है जो सीधे में रोड को जाकर टच हो जाता है और यहां पर पानी का कनेक्शन वगरा भी आपको मिल जाएगा जैसे कि यहां पर जो है बोरिंग का पानी का कनेक्शन वगरा भी आपको मिल जाएगा जैसे ही हम लोग अंदर आ जाते हैं तो आ आप देख पार हैं बहुत ही बड़ा ऐसा पोर्च है आप देखेंगे तो आपके ध्यान में आ जाएगा काफी बड़ा ऐसा यहां पर पोर्च है इस सामने आपको बोर्वेल का connection दिख रहा है और यहाँ पर कुछ आप रखने के लिए वगारा जगा भी है और आप देख पार है काफी बड़ा ऐसा इसका पोर्च भी काफी बड़ा है और यहाँ सामने टॉयलेट बातरूम भी मिलने वाला है कि कुछ इस तरीक से यहाँ पर टॉयलेट बातरूम भी बनाया है यहाँ आपको एक सिंग भी मिल रहा है आपको जगा भी मिल रहा है जहां पर आप देख पा रहे हैं यह कुछ इस तरीक से आपको यहाँ पर जगा भी ही मिल रहा है वन बीज़के का टोटल ये इंडिविजिल हाउस बना हुआ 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 यहां से जैसे ही हम लोग अंदर आ जाएंगे तो सबसे पहला आपको लग रहा है झाल है लिविंग को इस्तारि कि से यहां पर लिविंगा यहां को दिखं़ यहां फर्नीचर मिलने वाला है। और जैसे आप उपर उगरा भी देखेंगे तो पूरा सेल्इंग वागरा का पूरा काम किया हुआ है जिसके वीचे से आपको सेलींग का कोई नया खर्चा करने के ज़रूरत नहीं है और आप देख पारें काफी बड़ा और काफी huge SS का living space है जो कि आज नहीं लिखता है इतना बड़ा living space और huge ऐसा living space जैसे कि मैंने आपको बताया वास्तु शास्तर के अनुसार ये बनाया गया है as per owner ये देख पारें आप ये कुछ इस तरीके से बनाया है दोस्तों ये है इसका living room living room के बाद आ जाता है इसका bedroom bedroom भी देखेंगी तो काफी बड़ा ऐसा इसका bedroom भी है आप bedroom भी देख पारें यहाँ पर भी आपको ceiling वगरा किया हुआ दिख रहा है पूरा जो bedroom है उसको भी ceiling किया गया है काफी अच्छा ऐसा ये ceiling वगरा किया हुआ है और टूटल thousand square feet में इसका thousand square feet में ही इन्होंने बिल्ट किया है बात करेंगे अगर इसके price की तो price रखा हुआ इन्होंने 25 lakhs रुपीज 25 लाक रुपे में आपको ये घर मिलने वाला है थोड़ा बहुत नेगोशेट होगा ज्यादा नेगोशेट नहीं होगा 25 लाक रुपे में आपको ये घर मिलने वाला है अच्छा ऐसा ये घर है दोस्तों टूटल 1BHK का ये घर है बहुत ही बढ़िया और बहुत ही और किचन भी देखेंगे आप तो काफी अच्छा बड़ा ऐसा यूज ऐसा किचन बनाया गया है दोस्तों बहुत ही बढ़िया ऐसा इसका किचन भी है दोस्तों और यहां पर जैसी आप जाते हैं तो यहां पर भगवान का मंदिर भी यहां पर बनाया गया है दोस्तों आप देख पाए मंदिर भी यहां पर बनाया गया है काफी अच्छा ऐसा ये 1BHK का individual house है दोस्तों 1000 square feet में ये आपके लिए ideal है अगर आपको investment करना है या आपको यहां रहना है इसको जो price है दोस्तों price महातर इसका रखा हुआ है 25 lakhs रुपीज प्लस आपको taxes वगरा लगने वाले हैं अगर आपको यह घर पसंद आता है अगर आप यह घर विजिट करना चाहते है तो दिये गए नमबर पर ज़रूर संपर्क करें और whatsapp पर हाई करें जहां पर आपको एक form आ जागा वो form फिलप करके आप हमसे संपर्क कर सकते है थैंकि क्जिए है मैं नह इसा है मैज प्लस एड़ को और से लागगे है औरो क्टी कर दुं। झाया है, उसम और अधार है जहां यह hace पोता है बंको गजता है दोगागे है करशे ह। जिएमार को जो फ़ागे है कैया है यह है